हम लोग जो अगला component डिस्कस करने वाले हैं वो है कार्ड्स। वेल, ये कार्ड जो होता है वो बस एक container होता है जिसमें कुछ कंटेंट होता है, राइट? वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। अब वो कंटेंट कुछ भी हो सकता है, राइट? जैसे फॉर एग्जांपल इमेज हो सकता है, लिंक हो सकता है, टेक्स्ट हो सकता है, लिस्ट ग्रुप हो सकता है। लिस्ट ग्रुप हम लोग आगे देखने वाला है, ये यहाँ पे आने वाला है, right? So the thing is कि जस्ट मुझे आपको ये बताना था कि आप लोग अपने कार्ड में मल्टीपल इंफॉर्मेशन रख सकते हो, और ऐसा नहीं है कि सारी रखनी है, कुछ रखनी है कुछ नहीं रखनी है, जो अपने हिसाब से आप लोग कर सकते हो, ठीक है। हम लोग अभी और एक्सप्लोर करते हैं कार्ड्स को। तो बेसिकली यहाँ पर आपको ये बताया जा रहा है कि card is a flexible and extensible content container, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे आप लोग इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हो, राइट। मैं आपको एग्जाम्पल पे लेके आता हूँ। एग्जाम्पल में आप लोग ये कार्ड देख सकते हो। अब ये कार्ड में आप लोग क्या-क्या देख सकते हो, देखो ये एक इमेज आती है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कोई इमेज आएगा basically, this would be the title, okay, and this is some text, और ये कोई लिंक है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे नीचे आकर के देख लो, यहाँ पे देखो ये टाइटल है H five, right, this is a card title, right, H five, okay, and ये अपना पैराग्राफ है जो कि कार्ड का टेक्स्ट होने वाला है, ये वाला, right, and this is a link which is basically a button type link, right. ये आप लोग देख सकते हो कि एट आ गया but it is behaving like a button, right, this is the thing. अगर इसका एक यूज केस मुझे देना हो आप लोगों को जो कि हम लोग यूज कर सकते हैं, तो मैं, मैं एक एग्जांपल दे सकता हूं आप लोगों को कि यूं मान लो कि आपका कोई दुकान है, ठीक है, आप मान लो फल बेचते हो, ठीक है, you sell fruits, ठीक है। तो अब बारी ऐसी है कि आप यहाँ पे लगाओगे किसी फ्रूट की image, right, like, uh, apple, pineapple, अनानास, uh, अनानास ही तो पाइनएप्पल होता है, और, uh, आपके पास ग्रेप्स है, केला है, नारियल है, और बहुत सारे फ्रूट्स है। तो आप लोगों ने ना हर फ्रूट के लिए अपना अपना एक अलग-अलग कार्ड बना दिया, एंड उसके बाद में डिस्क्रिप्शन वगैरह, ये कार्ड टाइटल वगैरह लिखना चालू कर दिया। मतलब यहाँ पे आपने लगा दिया फोटो, राइट, आम का फोटो लगा दिया, उसके बाद में यहाँ पे आपने लिख दिया ताजे रसीले आम, और उसके बाद में यहाँ पे आपने लिख दिया डिस्क्रिप्शन की ये आम आए हैं सीधा कोंकण से, राइट, एंड उसके बाद में आपने यहाँ पे लिख दिया बाय नाउ, हो गया आपका कार्ड तैयार, राइट। उसके बाद में आप लोग लिखो दूसरे के लिए, कीवी के लिए लिखो, उसके बाद में ड्रैगन फ्रूट के लिए लिखो, लीची के लिए लिखो, चेरी के लिए लिखो, जो फ्रूट आपके पास है उसके लिए लिखो। और मैंने तो फ्रूट्स का एग्जांपल दिया है, आप मेडिसिन बेच सकते हो, किताबें बेच सकते हो, यूटेंसिल्स बेच सकते हो, right. It's on you, it's on your need, it's on your requirement, right. So ये होता है कार्ड। अब आप लोग अगर बोलोगे कि ये सारी चीजें कार्ड में होनी ही चाहिए क्या, तो आंसर है नहीं, राइट। कार्ड आपका सिंपल भी हो सकता है कुछ इस तरह, ठीक है, सिंपल है ना, मतलब आप लोग देखो बस कार्ड है और कार्ड की बॉडी हो गया, खत्म, राइट, सिंपल है। यहाँ पे आके देखो कार्ड का टाइटल है, सब टाइटल है, उसके बाद में कुछ डिस्क्रिप्शन है, कोई लिंक्स है, राइट, सिंपल है।
ये आप लोग देख सकते हो। और सारी चीजें ना क्लासेस की मदद से यहाँ पे बहुत ही आसानी से हो रही है। Card टाइटल तो Card सब टाइटल, राइट। देखो ये Card टेक्स्ट, ये Card लिंक, ये card link, right, it's like that. अब ये इमेजेस वगैरह को आप अगर ऐड करना चाहो तो ये हमने ऊपर ही सुविधा देख ली थी, राइट, ये आप लोग देख सकते हो। और ये जो इमेज है, ये Card इमेज टॉप, ये जो क्लास है ना, ये जो क्लास है Card इमेज टॉप वाला, it keeps the image on the top of the card, ठीक है, सिंपल है। Card डॉट टेक्स्ट पे आप जाओगे, ये, ये वाला जो है Card डॉट टेक्स्ट, इससे टेक्स्ट को आप लोग आराम से स्टाइल कर सकते हो, राइट, इट्स लाइक दैट, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीजें होती है। और आपके पास Card लिंक भी है, right, you have different different classes for different different things, right. All I mean is that you can use them wherever you want as per your requirement. अपने जरूरत के हिसाब से आप उनको यूज कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अलग-अलग चीजें आपको मिल रही है। अब ये Card में क्या है, ये Card में बस एक लिस्ट है, राइट, बस एक लिस्ट ग्रुप है, it's like that only, okay, fine है, सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल है ये चीज, राइट। अब नीचे उन्होंने दिया है कि सब कुछ एक में ही ले लो भैया, इमेज भी इसी में है, टाइटल भी इसी में है, डिस्क्रिप्शन भी इसी में है, लिंक्स भी इसी में है, लिस्ट ग्रुप भी इसी में है, सब इसी में। मतलब जो भी ऊपर हमने देखा अलग-अलग सबको इकट्ठा करके डाल दिया एक Card के अंदर, राइट। ये भी पॉसिबल है, अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो। बस यही बताना है आप लोगों को कि आप लोग कर सकते हो एज यू वांट, राइट। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपको एक हेडर भी मिल रहा है, right. You have a header here, header over here and a footer also, right. ये आप लोग देख सकते हो फुटर भी है, right. This is the thing. तो यहाँ पर यही मुझे बताना था आप लोगों को कि आप लोग यहाँ पर काफी कुछ कर सकते हो Card से रिलेटेड, राइट। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो Card है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ऊपर कहीं दिया है उन्होंने, यहाँ पर, हाँ, ये आप लोग देख सकते हो, ये Card जो है पूरी विड्थ ले रहा है, राइट। बट वही अगर मैं ये Card को देखूं तो ये पूरी विड्थ नहीं ले रहा है। द रीजन इज कि इसे फिक्स्ड विड्थ दी गई है, right. This is a fixed width card, right, this one, but this one is not, इसे नहीं दी गई है width, right. So by default it is following what div follows, right. Div is a block element ना, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये पूरा का पूरा विड्थ ले ले रहा है बाय डिफॉल्ट। आप उसको भी कंट्रोल कर सकते हो, राइट, सिंपल है। अगर आप लोग चाहो कि आजू बाजू चीजें आ जाए तो आप लोग ग्रिड की मदद से कर सकते हो। ग्रिड हमने देखा नहीं अभी तक, but surely we are going to have a look on them also, इसलिए हम लोग अभी इस पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। जब हम लोग ग्रिड करेंगे तो आप लोगों को बड़े अच्छे से समझ में आ जाएगा। ग्रिड इज नथिंग बट एक ग्रिड सिस्टम होती है Bootstrap के अंदर, राइट, जिसके बारे में हम लोग आगे बात करने वाले हैं। बट आप लोग चाहो तो एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है, आपको किसी ने कोई रोका नहीं है, ठीक है। आप लोग जा करके ग्रिड्स को एक्सप्लोर कर सकते हो बड़े ही आराम से, आप लोगों को वो देखने मिल जाएंगे यहाँ पर लेआउट में, ठीक है। ये ग्रिड यहाँ पर है, राइट, सिंपल है। तो यहाँ पर ये चीजें होती है एंड हम लोग यहाँ पर इन्हें बड़े आसानी से समझ सकते हैं, right. So this is like the card, राइट। एंड आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट की अलाइनमेंट वगैरह जो, जो भी चीज़ें हैं, मतलब अगर आप टेक्स्ट को सेंटर करना चाहते हो, राइट में रखना चाहते हो, एंड में रखना चाहते हो, you can do that, okay. And you can do a lot more with the card then you can think, right. ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये पूरा विड्थ पे आ चुका है। तो these are some different different things that we can do. आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि इमेज यहाँ पर है और टेक्स्ट यहाँ पर है, राइट। टेक्स्ट इमेज के ऊपर आ चुकी है। ये भी काफी आसान है, राइट। हम लोग इसे कॉपी करके रख देते हैं, ओके। ये आप लोग देख सकते हो कि इमेज हॉरिजॉन्टली आ रही है। अगर आप चाहते हो कि ऐसा कुछ हो तो वो आप लोग ये कर सकते हो, राइट। ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है एक्चुअली, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ अपने उस, अ, कोड के लिए, right. And you can also handle some background colour and the text colour as well, right. Simple है। ये देखो, ये आपका प्राइमरी है, सेकेंडरी है, ये सक्सेस है, ये डेंजर है, ये वार्निंग है, info, light, dark, right. These are some different things, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें होती हैं, आप लोग इन्हें बड़े आसानी से समझ सकते हो, राइट। ये देखो, उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं किया, उन्होंने क्या किया, टेक्स्ट को वाइट कर दिया ताकि हम अच्छे से देख पाए, और बैकग्राउंड को प्राइमरी कर दिया। मतलब उन्होंने क्या किया, देखो बैकग्राउंड को एक कलर दे दिया और बाद में टेक्स्ट को वाइट कर दिया, सिंपल है। और इनकी विड्थ तो फिक्स है, राइट, इट्स दैट सिंपल। उसके अलावा यहाँ पर और कुछ भी नहीं बदला है, भले ये एक क्लास ऐड हो गया बस इतना ही, राइट, इट्स दैट सिंपल। तो यहाँ पर ये चीज़ें होती हैं, आप लोग बॉर्डर वगैरह भी दे सकते हो, right, it's a lot more. मैंने आपको बताया भी है, बताते भी आ रहा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग कार्ड में कर सकते हो, right. So you can put a border there, right. आप लोग इस, uh, कार्ड के सराउंडिंग बॉर्डर रख सकते हो, right. So it's that easy. Border को भी आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हो, हम लोग देखने वाले बॉर्डर्स को भी, but still you can explore, that's what I am saying, right. And you can see this is a card group, आप लोग इसे भी बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। This is like three cards in a row जो कि एक साथ में ग्रुप किए गए। It's like button group, right. हमने बटन ग्रुप देखा जिसमें कई सारे बटन्स एक साथ में ग्रुप किए गए थे, राइट। यहाँ पर वैसा ही है। ये देखो यहाँ पर कार्ड ग्रुप नाम का क्लास है, right. After that we have one card, we have another card and yet another card, right. It's like that, यहीं पर खत्म होता है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती है, आप लोग इन्हें बड़े आसानी से समझ सकते हो and you can explore them, right. काफ़ी कुछ है यहाँ पर देखने के लिए, अगर आप लोग देखना चाहो, सीखना चाहो तो, राइट। एंड हम लोग एक काम करते हैं, जो हमने कॉपी किया है ना उसको हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। जो हमने कॉपी किया है उसको हम लोग ले लेते हैं एंड अपने कोड में डाल देते हैं। Let's explore it now. तो मैं एक काम करूंगा, जरा यहाँ पर बटन के नीचे आऊंगा, अकॉर्डियन के जस्ट ऊपर मैं डाल दूंगा अपना card, right. So this is the card here, but the thing is कि ये यहाँ पर, अ, ये यहाँ पर मैं ज़रा इसको बड़ा कर देता हूँ, right. It is not taking the whole width, image भी नहीं आ रही है, right. There is a reason image क्यों नहीं आ रही है, right, there is a reason. Image इसीलिए नहीं आ रही है क्योंकि यहाँ पर कोई वो इमेज है ही नहीं, राइट, हमने दी नहीं। देखते हैं इमेज का कहाँ है, इमेज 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 यहाँ पर है, राइट, अकॉर्डियन के जस्ट ऊपर यहाँ पर आप लोग इमेज लगा रहे हो, right. Just you have to find the I M G, S R C दिया नहीं है, right, will have some S R C here, okay. मैं यहाँ पर ले लूँगा cat dot J P G, right, मेरे पास है शायद कैट डॉट जे पी जी यहाँ पर है क्या, अ, बिल्ला है, बिल्ला डॉट जे पी जी है, राइट, <laughs> बिल्ला डॉट जे पी जी कर देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। ये मैंने बिल्ला डॉट जे पी जी जैसे ही डाल दिया, हमारा बिल्ला यहाँ पर हाजिर है, right. So simply speaking this is a card, right. आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो कार्ड का for some different use cases. जैसा मैंने आपको एक बताया कि आप लोग मान लो फूल बेचते हो, फल बेचते हो, जो कुछ भी बेचते हो, उसका आपने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन वगैरह दे दिया। जैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ माय बिल्ला, ठीक है, सिंपल है। और यहाँ पे मैंने लिख दिया ये मेरा बिल्ला है, बड़ा शरारती बिल्ला है, राइट। अब मैंने इतना लिख दिया, उसके बाद में मैं लिखूंगा लोरेम, ठीक है। ये लोरेम लिख दिया मैंने, ये मेरा बिल्ला है, बड़ा शरारती बिल्ला है, lorem ipsum dolor sit amet, right, simple है। तो यहाँ पर ये चीज होती है, आप लोग यहाँ पर अपने हिसाब से चीजों को कर सकते हो, right. In fact if you want you can add a button here, right. हम लोग यहाँ पर एक बटन ऐड कर सकते हैं, लेट्स ऐड अ बटन, जिसको हम लोग क्लास देंगे। अ, यहाँ पर मैं क्लास दूंगा ऐसे बी टी एन और डॉट करूंगा B T N dash primary, right. और जैसे मैंने ये कर दिया, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि बटन आ रहा है, बट इस बटन के अंदर हमने कुछ नहीं लिखा, इसीलिए तो कुछ नहीं दिखा, राइट। सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर मैंने कुछ नहीं लिखा और मुझे यहाँ पर अभी कुछ तो भी दिखा, राइट। तो यहाँ पर ये चीज होती है, आप लोग इन्हें बड़े आसानी से एक्सप्लोर कर सकते हो। अगर आप चाहो तो बी टी एन आउटलाइन कर दो, right. You can extensively make use of these classes और आप लोग बड़े आसानी से समझ सकते हो, राइट। अब अगर मैं चाहूं कि इस कार्ड को इस पर्टिकुलर बटन ग्रुप के थोड़ा सा नीचे ले लूं, तो मेरा कार्ड जहां पे शुरू होता है, राइट, यहां पर मैंने यहां पर सिंपली डाल देना है एम टी, ठीक है, M T for margin top, and मैं यहां पर कर दूंगा थ्री, राइट। जैसे मैंने ये कर दिया, टॉप से मुझे मार्जिन देखने को मिल रहे हैं अभी, राइट, सिंपल है। यहाँ पर ये एम बी जो है ये मार्जिन बॉटम है, right, M T is for margin top, right. These are some terminologies, आप लोग, uh, इनसे यूज टू हो जाओगे, don't worry about it, right, don't worry about it at all.
तो यहाँ पर ये था हमारा Card. हम लोगों ने काफी हद तक एक्सप्लोर किया है Card को। आप लोग और भी अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो चीजों को। आप देखो कि कहाँ पे Card का यूज हो रहा है, राइट। अलग-अलग प्रकार के हमारे पास कार्ड्स है Bootstrap की वेबसाइट पर, आप लोग उन्हें भी एक्सप्लोर कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये जो Card का कंसेप्ट है समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो एज यूजुअल आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो। चीजों को खुद ट्राई करो ताकि आप लोग ज्यादा अच्छे से समझ सको। हम लोग फिलहाल आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट कंपोनेंट्स को एक्सप्लोर करते हैं।